नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णमूर्ति आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सबने बोला था सर ETF और NFO जो Upstox में आता है, Zerodha में तो मुझे पता है कैसे अप्लाई करना है, Upstox में जो आता है उसको अप्लाई कैसे करते हैं, इसके रिगार्डिंग एक वीडियो चाहिए, मुझे पता नहीं चल पा रहा है। तो वीडियो उसके रिगार्डिंग ये वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। अगर आपके पास Upstox का Trading और Demat Account नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे जाके ओपन कर सकते हो। आप Upstox अकाउंट लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको इन्वेस्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, इन्वेस्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इन्वेस्ट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखो डिजिटल गोल्ड है, आईपीओ है, आईपीओ आप यहाँ पे क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो, उसका मैं नेक्स्ट वीडियो ले आऊंगा। आप यहाँ पे देखो म्यूचुअल फंड्स का ऑप्शन दिख रहा है आपको, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जो है आपको व्यू ऑल फंड्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप व्यू ऑल फंड्स पे क्लिक करोगे आपका नया पेज जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखें, आप यहाँ पे सर्च करके म्यूचुअल फंड जो है यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन मेरा मोटिव है यहाँ पे NFO में इन्वेस्ट करना। तो यहाँ पे आप आईपीओ क्लिक कर सकते हैं। आईपीओ के लिए मुझे यहाँ पे कलेक्शंस पे जाना है, म्यूचुअल फंड्स में ही रहना है आपको, कलेक्शंस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप कलेक्शंस पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको ऑप्शंस आएंगे, growth booster, low risk, tax saver fund. यहाँ पे आपको New Fund ऑफरिंग दिखेगा, New Fund ऑफरिंग पे क्लिक करना है आपको। जैसे ही आप New Fund ऑफरिंग पे क्लिक करोगे, यहाँ पे देखो Mirae Asset Nifty financial services ETF, ये भी बहुत अच्छा ETF है। ये जो आप जो ETF है इसका भी जो रिटर्न है बहुत ही अच्छा है। आप इसको निफ्टी इंडिसेस डॉट कॉम पे जाके उसका रिटर्न देख सकते हो। इसको भी इन्वेस्ट करना कर सकते हो, लेकिन इसमें जो है आपका मिनिमम Investment है फाइव के। आप सबका कुछ सवाल आता है मुझे अभी ये इन्वेस्ट करना है, ICICI Prudential FMCG ETF, last five years का रिटर्न ten percent plus dividend मिला के थर्टीन परसेंट के आसपास है, not a bad return. Long term में इसका रिटर्न बहुत अच्छा है। आप जितने भी आपको आईटीसी, एचयूएल, कोलगेट, एफएमसीजी के जितने भी Stocks हैं वो आपको एक साथ मिल जाएंगे। यहाँ पे फाइनेंशियल सर्विस के जितने Stocks हैं वो एक साथ मिल जाएंगे। ये आपका है NFO, ये NFO है पहले New Fund ऑफरिंग। जो भी म्यूचुअल फंड पहली बार कोई फंड लॉन्च करती है मार्केट में तो उसको बोलते हैं NFO. ये NFO प्लस ETF है। ETF मतलब ये एक्सचेंज में ट्रेड होगा। ये जो इंडेक्स है आपका वो लिस्ट होने के बाद आप एनएससी और बीएसई पे बाई सेल कर सकते हो। बहुत से लोगों का सवाल होता है सर इसमें चार्जेस कितना होगा। मैक्सिमम चार्ज जो ले सकती है कोई भी ETF लॉन्च करने के लिए एएमसी, वो वन परसेंट ले सकती है मैक्सिमम चार्ज, लेकिन वन परसेंट होता नहीं है। अगर वन परसेंट वो लेगी तो रिटर्न कम हो जाएगा उसका, ट्वेंटी पैसे, थर्टी पैसे, फोर्टी पैसे मैक्सिमम रहता है उसका। तो यहाँ पे दो ETF है, आपको अप्लाई करना है, दोनों में अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ETF है। ETF मैं इसलिए बोलता हूं आपको हेडेक नहीं लेना। सीडीएसएल लोअर सर्किट में जा रहा है, टाटा मोटर्स नीचे आ रहा है, रिलायंस ऊपर जा रहा है, आपको जो है रिटर्न, आपको अगर आपका गोल ट्वेल्व टू फिफ्टीन परसेंट का है लॉन्ग टर्म में, ETF से आप इजीली अचीव कर सकते हो बिना किसी हेडेक के। नीचे आता है इन्वेस्ट करते रहो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं क्या करता हूं यहाँ पे मुझे ये ETF इन्वेस्ट करना है, और एक और सवाल आता है, सर क्या ये ETF लिस्ट होने के बाद डबल खुलेगा, ट्रिपल खुलेगा? ऐसा नहीं होता। ETF के पीछे Stocks होते हैं। Stocks जितना वो जिस हिसाब से वो लिस्टिंग के डे के दिन ऊपर जाएगा उतना ही बढ़ने वाला है। इंडेक्स या तो पूरे दिन में एक परसेंट दो परसेंट ऊपर रहता है या एक परसेंट दो परसेंट नीचे रहता है, उतना ही आपका रिटर्न मिलने वाला है। ऐसा नहीं है आईपीओ है कि खुला डबल खुलेगा, ये ये NFO है, New Fund ऑफरिंग। इसके पीछे बहुत सारे Stocks हैं, पांच स्टॉक, दस स्टॉक, पंद्रह स्टॉक, बीस स्टॉक, डिपेंड करता है कितना इंडेक्स में उसका स्टॉक है, उसके मूवमेंट पे ही डिपेंड करता है आपका प्राइस। करेक्ट, समझ गए? ये भी सवाल आपका क्वेश्चन जो है क्लियर हो गया। अब मैं आता हूं इस पे मैं क्लिक करता हूं, आपको इसमें इन्वेस्ट करना हो कर देना। मैं इस पे क्लिक करता हूं, एक्टिव NFO ETF है क्योंकि ये आपका लॉन्च हो जाएगा, उसके बाद एक्सचेंज से बाई सेल कर सकते हो। ग्रोथ, ग्रोथ का मतलब क्या होता है, जो भी डिविडेंड आएगा आपको, इसमें एक और सवाल आता है सर डिविडेंड मुझे मिलेगा। ग्रोथ मतलब क्या होता है, डिविडेंड आपको आएगा, बैंक अकाउंट में नहीं आएगा। मान लो इसका एनएवी ट्वेंटी रुपीज का हुआ और डिविडेंड मिला के ट्वेंटी पैसे का हो रहा है, तो नेक्स्ट डे इसके एनएवी में ट्वेंटी पैसा ऐड हो जाएगा, तो ट्वेंटी रुपीज ट्वेंटी पैसा हो जाएगा एनएवी का प्राइस। ग्रोथ मतलब होता है डिविडेंड आपको नहीं मिलता, वो डिविडेंड जो है फिर से उसको री इन्वेस्ट कर देते हैं और एनएवी का प्राइस जो है ऊपर चला जाता है। ग्रोथ का मतलब भी समझ गए। अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे जो सब कुछ आपको दिख रहा होगा, अभी रिटर्न तो यहाँ पे कुछ ETF का कुछ है नहीं आपका। नीचे आते हैं फंड डिटेल्स में, आपको जो है यहाँ पे मिनिमम Investment जो है वन टाइम यहाँ पे थाउजेंड रुपीज पुट करना है आपको। तो थाउजेंड रुपीज जो है यहाँ पे आप पुट कर दें तो यहाँ पे आप फंड मैनेजर देख सकते हैं, जो भी है इनका नाम है नाइनटीन ईयर्स, जो भी इनका क्वालिफिकेशन है वो आप नीचे देख सकते हैं। तो ETF में फंड मैनेजर का मतलब ठीक है, वो कैसे मैनेज करना फंड को देखते हैं, लेकिन मेजरली जो है वो आपका फंड जाता है जो इंडेक्स में प्रपोर्शनेट में है। मान लो आईटीसी में 23% है, एचयूएल में 26% है, उसी प्रपोर्शनेट में आपका पैसा जो है डिवाइड होगा। करेक्ट। इसमें एक और सवाल आता है सर ट्रैकिंग एरर क्या होता है? ट्रैकिंग एरर मतलब होता है कि जो फंड का रिटर्न हुआ और जो ETF का रिटर्न हुआ, मतलब जो इस ETF का ये जो लॉन्च कर रही है और जो इंडेक्स का रिटर्न हुआ, उसमें कितना का डिफरेंस है, उसको बोलते हैं ट्रैकिंग एरर। तो वन टू टू परसेंट का हो सकता है वो, तो वन टू टू परसेंट नीचे ही रहेगा ये कंफर्म नहीं है, ऊपर भी हो सकता है कि ये आपका ETF परफॉर्म करे दो, दो परसेंट एक्स्ट्रा, आपका इंडेक्स दो परसेंट नीचे परफॉर्म करे, या फिर ये दो परसेंट नीचे परफॉर्म करे या दो परसेंट वो ऊपर परफॉर्म करे, जीरो से लेकर टू परसेंट के बीच में, उसको बोलते हैं ट्रैकिंग एरर। ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब यहाँ पे मैं वन टाइम यहाँ पे जो है ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करता हूं मैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए फॉर इक्विटी फंड जो है फोर्टीन थर्टी यहाँ पे टाइम फ्रेम दे रखा है, तो मैं प्लेस करके देखता हूँ यहाँ पे ऑर्डर लेता है तो ठीक है, नहीं तो आप सेम प्रोसेस करना, नेक्स्ट डे आपका जो है ऑर्डर प्लेस हो जाएगा जो भी है आपका फोर्टीन थर्टी इक्विटी के लिए। तो ये इक्विटी का मेनली एफ एंड ओ है, तो आप फोर्टीन मतलब टू थर्टी से पहले ऑर्डर प्लेस कर देना मार्केट आवर्स के बीच में, सैटरडे संडे काउंट नहीं करेगा वो। डेट फंड और कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड के लिए आप वन पीएम तक प्लेस कर सकते हो, लिक्विड फंड के लिए आप ट्वेल्व थर्टी पीएम तक आप प्लेस कर सकते हो। तो ये चीज ध्यान रखना, मैं आप ऐसे ही करना, अमाउंट यहाँ पे पुट कर देना जो भी है आपका फंड बैलेंस यहाँ पे दिख जाएगा। रिव्यू पे क्लिक करना, जैसे आप रिव्यू पे क्लिक करोगे यहाँ पे प्लेस ऑर्डर का ऑप्शन आएगा, आप मार्केट आवर्स में जो है प्लेस ऑर्डर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे आपका ऑर्डर जो है प्लेस हो जाएगा और आपको जो भी आपका होगा यूनिट्स आपके लिस्टिंग, मतलब सेकंड अगस्त तक इसका टाइम है, तो सेकंड अगस्त मान लो सेवन डेज आता है, टेंथ अगस्त से पहले आपके पोर्टफोलियो में जो है दिखने लगेगा। तो यहाँ पे आप क्लिक करो, यहाँ पे फिर मैं, मैं कैंसिल करता हूँ, यहाँ पे आपका पोर्टफोलियो जो है इस पे आप क्लिक करोगे तो, तो दोस्तों यहाँ पे जो है आपको दिखने लगेगा। जो भी ETF होगा आपका होल्डिंग्स में आ जाएगा, पोजीशंस में मतलब जो भी आप बाई सेल करते हो सेम डे के लिए जो है पोजीशंस में रहता है, वो जो भी आप बाई सेल करते हो वो उस दिन के लिए वहां दिखता है। नेक्स्ट डे आपका अगर अपने लॉन्ग टर्म के लिए बाई किया है तो यहाँ पे ETF दिखने लगेगा आपको। यहीं पे मेरा देखो N E T F I T या I T का इंडेक्स है यहाँ पे दिख रहा है। सेम आपको जो है आई सी आई सी का F M C G E T F जो है यहाँ पे दिखने लगेगा। सेम प्रोसेस करना है, बहुत से लोगों को कंफ्यूजन हो रही थी सर कैसे करना है नहीं करना है, प्रोसेस सेम है, मैंने बता दिया है, सेम प्रोसेस करें, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। दोस्तों मैं आशा करता हूं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा होगा कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat Account लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे जाके आप ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है, नाइट को मैं एट पी एम लाइव आता हूँ, वहां पे आके पूछ लेना। सारे social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहां भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन कर लो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।